हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। मेरे माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श, मेरे छोटे भाई बहन को ढेर सारा प्यार। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम है, आप सभी को गुड मॉर्निंग। और मॉर्निंग के बज रहे हैं यहाँ पे सात। तो सबसे पहले हम मटर छील लिए हैं और इसको तल रहे हैं। और चाय एक बार हो चुका है और मटर तलने के बाद तो फिर से दोबारा चाय बनाएंगे, क्योंकि मॉर्निंग में जल्दी जल्दी से हमने कहा यही दे देते हैं बच्चों को नाश्ता में। और इसके बाद से फिर अभी बहुत सारा काम है फ्रेंड्स, और ठंड काफ़ी ज़्यादा है और पूरे दिन शॉल स्वेटर पहने पहने तो फिर एकदम बोर हो जा रहे हैं। फिर भी ठंड लग रहा है तो पहनना भी ज़रूरी है, क्योंकि ठंड से बचना है और काम भी अपना करना है। और यहाँ पे मटर मेरा हो चुका है तो बच्चों के लिए हम निकाल रहे हैं और दे देते हैं बच्चों को। अभी सौरभ सोया है तो फिर वो उठेगा तो अपना खाएगा। और यहाँ पे ढक देते हैं, इतना बचा है तो इसको ढक देते हैं चला के। और बाकी सनी, सृष्टि और उनके पापा को दे दिए हैं। अब यहाँ मुझे बनाना है गेहूँ फ्रेंड्स, तो फिर आ चुके हैं। अब गेहूँ बनाने के लिए निकाल लिए थे तो सृष्टि बैठ गई थी, क्योंकि सृष्टि को हर काम के लिए शौक़ लगता है, पर मैं हटाती रहती हूँ। देखिए फटक रही थी गेहूँ, तो फिर थोड़ा सा रखी भी है फटक के बोरी में दिख रहा होगा। अब यहाँ गेहूँ बना लेते हैं जल्दी जल्दी से। और सौरभ देखिए उठ चुका है, तो सौरभ अपना नाश्ता कर रहा है यहाँ पे। और नाश्ता करने के बाद तो तुरंत से वो ले जाएगा गेहूँ पिसवाने के लिए, क्योंकि आटा ख़त्म होने वाला है। तो मैंने कहा मॉर्निंग का टाइम है तो एक काम ख़त्म कर लेते हैं गेहूँ बना के, क्योंकि इसका भी पूरा दिन ऐसे ही काम में चला जाता है और फिर दिमाग से निकल भी जाता है कि गेहूँ बनाना है। तो हमने कहा मॉर्निंग में ही इस काम को कर लेते हैं। और प्लीज़ फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा, क्योंकि इतने ठंड में काम के साथ साथ ब्लॉग बनाना और ब्लॉग एडिटिंग करना बहुत ही मुश्किल का काम है। इस समय बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा है कि ब्लॉग शूट करें या ब्लॉग एडिट एडिट करें, तो फिर भी करना पड़ रहा है, क्योंकि यूट्यूब पे आने का मतलब ही यही हो गया है कि फिर जैसे हम डेली अपने काम को निपटाते हैं, सभी अपनी ज़िम्मेदारियों को देखते हैं, अब ये भी वीडियो भी हमारा एक ज़िम्मेदारी हो गया है फ्रेंड्स। और आप समझ भी सकते होंगे, जो यूट्यूब में काम कर रहे हैं वो समझ सकते होंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ। तो फिर बस इतना ही कह सकते हैं। और यहाँ पे गेहूँ बनाने के बाद तो फिर आ गए हैं, देख सकते हैं इतना ज़्यादा कबाड़ हो गया है, क्योंकि एक बार यहाँ पे लिपाई किए थे अभी हाल में, हाल ही में, और सफाई वगैरह यहाँ का किए थे। फिर तब से मेरी डॉग जो इसी में बच्चा वगैरह उसका हुआ था, तो फिर काफ़ी सारे पियरा वगैरह सब यहीं पे फैल गया है और बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है फ्रेंड्स, तो बहुत बुरा भी लग रहा था। और अब यहाँ से डॉग को हटा दिए हैं, बाहर वाले साइड उधर हम उसको कर दिए हैं क्योंकि उसका छोटा छोटा बच्चा है और सभी बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाएगा, तो फिर इसलिए यहाँ से उसको हटा दिए हैं। और इसी में डॉग अकेली रहती थी तो चौकी लगा दिए थे और उसी चौकी पे रहती थी। और जब उसका बच्चा हो गया था तो पियरा वगैरह भी बच्चे रख दिए थे क्योंकि ठंड है तो उससे बचने के लिए। और देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा दो दो जगह गड्ढा सा ऐसा कर दी है। एक जगह का गड्ढा तो हमने कैसे भी आ, पाट दिया है, जैसे उसको ढक दिया है, और दूसरी जगह का भी ढक दिया है और दोनों जगह बस मिट्टी ही अभी डाला है। इसको अच्छे से ईंटे से पहले मिट्टी को बिठा लेते हैं और इसके बाद से लिपाई तो आज नहीं करेंगे फ्रेंड्स, लिपाई करेंगे फिर धूप निकलेगा तब, क्योंकि तीन चार दिन हो गए हैं और धूप निकलने का बिल्कुल भी नाम नहीं है और ठंड काफ़ी ज़्यादा है। और इतने ठंड में एक कबाड़ का काम लेके बैठी हूँ और मन तो बिल्कुल नहीं कर रहा था, पर karna padta hai. अगर जो चीज़ ऐसे इखरा बिखरा पड़ा हो तो फिर देख भी नहीं जाता है। तो मैंने कहा इसका सफाई कर लेते हैं, क्योंकि गाड़ी साइकिल जो भी कुछ होता है सब यहीं, जो बाइक वगैरह होता है सब यहीं खड़ा होता है। और मेरी डॉग का ये समझ लीजिए एक स्टोर रूम सा ये बन के है, बस खाली इसमें जो भी कूड़ा वाला सामान होता है वही सब पड़ा होता है। और काफ़ी सारे फ़ैन भी थे जो अब ख़राब हो चुके हैं, तो वो भी यहीं थे तो उसको हटा दिया है हमने, क्योंकि जगह सा हो गया है, थोड़ा खाली खाली सा दिख रहा है तो अच्छा लग रहा है। और जो थोड़ा बहुत ऐसा सामान है जो हमारे यहाँ वर्कर्स रहते थे आ, बाहर के, तो फिर उनका बर्तन है कुछ और कपड़े वगैरह भी हैं, जैसे जो बिस्तर होते हैं हल्के फुल्के, तो वो लोग अपना रख के गए हैं, तो उसको हमने साइड में कर दिया है, क्योंकि किसी का सामान फेंकना नहीं चाहिए। और वो लोग रख के गए हैं जैसे वैसे ही अभी पड़ा भी है, तो फिर एक साइड हम कर दिए हैं उसको। अब यहाँ पे बस झाड़ू लगा लिए हैं और कचरा जो है इसको उठा के फेंक देंगे तालाब में। और इधर से साफ़ करने के बाद तो फिर जो आ, साइड में है इसके उधर भी झाड़ू लगा लेंगे। और बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा है फ्रेंड्स, तो हमने कहा नहाने से पहले ये काम कर लेते हैं। और मॉर्निंग का ही अभी टाइम है, गेहूं बना के उठे हैं बस अभी अभी। और गेहूं बनाने के बाद तुरंत से हमने कहा सफाई कर लेते हैं, इसके बाद से नहाएंगे आज। और आ, जो <laughs> ये स्वेटर है तो फिर इससे थोड़ा ठंड भी लगता है, इसलिए मैं ये सब स्वेटर जो हाफ़ वाला होता है उसको नहीं पहनती हूँ। ज़्यादातर मैं लॉन्ग स्वेटर ही पहनती हूँ क्योंकि उससे मुझे बहुत ही आराम रहता है। और यहाँ तालाब के पास ही घर है तो फिर काफ़ी ठंड भी यहाँ बहुत तेज़ लगता है, तो फिर इसलिए मैं लॉन्ग स्वेटर ही ज़्यादातर डाल के रखती हूँ। और यहाँ झाड़ू लगा रहे हैं और इसको साफ़ करके तालाब की तरफ कचरे कर देंगे। और तब तक सनी के पापा भी आ गए थे, मॉर्निंग में नाश्ता लेने के बाद बाहर चले गए थे, तो फिर आए हैं और बोल के अभी जा रहे हैं कि अभी इसी सब काम में ठंड में ये सब करने का क्या ज़रूरत है। तो फिर <laughs> बोल रहे थे क्योंकि वो उनका आदत है, बोलते रहते हैं। फिर मैं, मुझे जो करना होता है मैं करती ही रहती हूँ। और <laughs> जो घर का काम है उसको तो करना भी ज़रूरी है फ्रेंड्स। और वहाँ से सीधे आ गए थे किचन में नहाने के बाद, तो सब्ज़ी मेरा हो गया है और यहाँ पे फटाफट से जो बनने वाला है वही बनाऊँगी, रोटी नहीं बनाऊँगी क्योंकि कढ़ाई में डालते हैं तेल और इसमें पूड़ी निकालेंगे, जल्दी जल्दी से हो जाएगा। और बनाना था मुझे वो जो आंवले का मुरब्बा, तो फिर उसको भी मैंने जो भी था उसका तैयार कर लिया था सब कुछ, बस उसको गैस पे चढ़ाना ही था, तो उसको चढ़ा के तब सफाई करने गई थी। तब तक मेरा आंवले का मुरब्बा अच्छे से तैयार भी हो गया है। तो क्योंकि गैस स्लो करके गए थे तो ऐसे रहता है तो फिर ध्यान देना पड़ता है, बीच बीच में चलाना पड़ता है अगर गैस थोड़ा सा भी तेज़ हो तो। तो मैंने कहा स्लो गैस में इसको चढ़ा देते हैं, अपना मुरब्बा मेरा होते रहेगा, तब तक मैं नहा के और सफाई करके भी आ जाऊंगी। तो फिर आ गए हैं और मुरब्बा मेरा तैयार हो चुका है, क्योंकि आ, एक बार दिखाए भी थे कि मुरब्बा बनाए हैं। और ऐसे पे क्या रहता है फ्रेंड्स कि जैसे जो सीज़न के समय जो फल होता है तो उसको अगर स्टोर करके रख ले तो फिर थोड़ा सा एक साल के लिए हम लोगों को खाने पीने का फिर हमेशा जब मन करे तब मिल भी जाता है। तो इसीलिए आंवले का मुरब्बा मैं थोड़ा सा जैसे बना के रख लेती हूँ कि हमारा एक साल ना तो कुछ टाइम तक चल ही जाए, क्योंकि बच्चे हैं तो फिर बच्चे भी पसंद करते हैं मीठा, और आंवले का मुरब्बा तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फिर अब यहाँ पे मेरा बन गया है, तो फिर पहले चार चार पूड़ी रख लेते हैं और सब्ज़ी रख लेते हैं। सनी के पापा आ गए हैं तो उनके लिए निकाल के दे देते हैं। और दोनों बच्चे बाहर ही बैठे हैं, सनी सौरभ और सृष्टि गई है दादी के यहाँ, क्योंकि बच्चों का इस समय तो छुट्टी ही चल रहा है। तो सृष्टि का छुट्टी चल रहा है पर सनी और सौरभ का छुट्टी नहीं है। और फिर भी मौसम की वजह से पढ़ाई भी उतना नहीं हो रहा है, तो बस कोचिंग से आए हैं और आज स्कूल नहीं गए हैं क्योंकि ठंड काफ़ी ज़्यादा है। तो फिर कभी-कभी बच्चों का भी जैसे मन वो हो जाता है ठंड से, तो फिर नहीं गए हैं। और मैंने कहा जल्दी जल्दी से बस नाश्ता तैयार कर लेते हैं दोपहर के <laughs> समझ लीजिए नाश्ता ही है, क्योंकि मॉर्निंग में वही मटर तले थे और दोपहर में बना रहे हैं पूड़ी सब्जी और चावल नहीं बनाएंगे। और दो तीन बजे के टाइम कुछ ना कुछ नाश्ता इन लोगों को देंगे बना के।
जैसे जब कभी चावल नहीं बनाते हैं तो फिर इन लोगों को चाउमीन वगैरह बना के दे देते हैं दूसरी टाइम, क्योंकि बच्चों का तो चावल के बिना चलने वाला नहीं है, तो फिर इसीलिए तो चाउमीन तीन बजे बना देते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए,
आप लोग भी खा लीजिए फ्रेंड्स, आंवले का मुरब्बा मेरा बन के तैयार है और खूब टेस्टी और जूसी बना है। देख सकते हैं कितना सारा इसमें से रस गिर रहा है, एकदम गुलाब जामुन जैसे। तो आप लोग भी खा लीजिए।
आप भी खा लीजिए फ्रेंड्स मेरा आंवले का मुरब्बा।
आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा। और आज का ब्लॉग बहुत जल्दी जल्दी में हमने एडिटिंग भी किया है, और क्योंकि काम बहुत ज़्यादा है, अभी फिर किचन में ही है, अभी किचन का काम करना है, तो फिर जो भी है कुछ यहाँ से शुरू होगा, हमारे दूसरे ब्लॉग का स्टार्ट करेंगे अपने। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल।